हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel toppers hint पर। तो हम सभी लोगों को ये लग रहा था कि लोकसभा चुनाव 2024 में है और लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए जो है 2024 में हम लोगों को एक शिक्षक भर्ती जरूर देखने को मिलेगी, चाहे वो पीआरटी की वैकेंसी हो, चाहे सिक्स टू एट की वैकेंसी हो जो कि बहुत सालों से नहीं आ रही है, या फिर TGT PGT की नई कुछ भर्तियों के बारे में हम लोग को मिल जाएगा। थोड़ा आश्वासन ही सही, बट हम लोगों को कुछ ना कुछ लोकसभा चुनाव से पहले देखने को मिलेगा। बट ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है और आज के न्यूज़पेपर में जो अपडेट आई है उसको हम देखेंगे कि नए शिक्षा सेवा आयोग पर क्या काम चल रहा है। साथ ही साथ यूपीपीएससी की और भी जो भर्तियां हैं वो टलेंगी और, और भर्तियां क्या मतलब जो आरओ आरओ और पीसीएस की जो प्री की परीक्षा टली है तो उसकी मेंस भी टलने वाली है, उसके बारे में भी अपडेट है। यूपीपी दोबारा परीक्षा ऑनलाइन होने पर विचार किया जा रहा है, इस पर भी जो अपडेट है उसको हम लोग देखने वाले हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए तो प्लीज सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे इसी प्रकार की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं बिहार प्रधान शिक्षक भर्ती 2024 की स्टडी गाइड के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की। बहुत ही जानदार बुक है। अगर आप प्रधान शिक्षक भर्ती की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप ये बुक खरीद सकते हैं, जो कि बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है, बिल्कुल नवीन सिलेबस पर आधारित है। तो आप सभी लोगों को ये जो बुक है वो आपको बुक स्टोर पर भी मिल जाएगा, DESCRIPTION बॉक्स में लिंक है वहां पर भी आपको मिल जाएगा। जो भी आपके आसपास बुक स्टोर है उसको आप देख सकते हैं। देख सकते हैं कितने बेहतरीन तरीके से यहाँ पर हर एक चीज को जो है बताया गया है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। इस बुक की खास बात यह भी है कि इसमें आपको 2200 से ज्यादा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न भी आपको देखने को मिल जाएंगे और जो भी यहाँ पर क्वेश्चंस हैं उनके सोल्यूशन भी बहुत जबरदस्त तरीके से हैं। आप स्क्रीन पर इनकी जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के भी सामान्य अध्ययन की बुक देख सकते हैं, जिसमें 5000 से ज्यादा जो है यहाँ पर चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो जबरदस्त बुक है, लिंक DESCRIPTION बॉक्स में जाकर ले लीजिए।
तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पर जो छात्र हैं वो लगातार नए शिक्षा सेवा आयोग की मांग कर रहे हैं और यहाँ पर लिखा भी है कि आचार संहिता लागू हुई तो फंस जाएगा आयोग का गठन। डेढ़ साल से परीक्षा तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे चौदह लाख अभ्यर्थी, शिक्षा सेवा चयन आयोग के लिए किया प्रदर्शन। प्रतियोगी छात्रों ने नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की मांग को लेकर रविवार को युवा मंच के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों ने सिविल लाइंस में पत्थर गिरजाघर के पास धरना प्रदर्शन किया। आंदोलन का नेतृत्व कर रहे युवा मंच संयोजक राजेश सचान एवं अध्यक्ष अनिल सिंह ने शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में जानबूझकर देरी का आरोप लगाते हुए कहा कि अगर सीएम योगी आदित्यनाथ चाहें तो एक दिन में आयोग का गठन किया जा सकता है। साल भर से अधिक समय से शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन न किया जाना रोजगार को लेकर सरकार की वादा खिलाफी का सटीक उदाहरण है। प्रतियोगियों ने जिला प्रशासन के माध्यम से प्रदेश सरकार को ज्ञापन भी प्रेषित किया। इस मौके पर बहुत सारे छात्र जो है वहां पे मौजूद रहे। तो यहाँ पर छात्र दावा कर रहे हैं कि अगर योगी जी चाहें तो मात्र एक दिनों में जो है नया शिक्षा सेवा आयोग बन सकता है, जो कि बिल्कुल सही बात है। कहीं ना कहीं जो चीजें हैं वो यहाँ पर सही होती नजर नहीं आ रही हैं।
इसी वजह से चाहे TGT PGT की एग्जाम डेट हो, चाहे बच्चों का जो उम्मीद है सुपर टेट या फिर सिक्स टू एट की वैकेंसी, वो कहीं ना कहीं जो उनकी उम्मीदें हैं वो उस पर पानी फिरता नजर आ रहा है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव का आचार संहिता भी लगने वाली है और जैसे ही आचार संहिता लग जाएगी ये नए शिक्षा सेवा आयोग का भी काम ठप हो जाएगा और जो ये TGT PGT का जो एग्जाम डेट है कम से कम पाँच से छह महीना वो पीछे हो जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पर नए शिक्षा सेवा आयोग भी बनना बंद हो जाएगा, उसके बाद चुनाव होगा, दो तीन चार महीने चुनाव की प्रक्रिया चलेंगी, उसके बाद में फिर कब क्या होता है वो तो बाद की बात है, कम से कम पाँच से छह महीने आपकी जो परीक्षा है वो यहाँ पर टल जाएगी। चलिए फिलहाल आगे और भी यहाँ पर अपडेट लिखा है कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति प्रक्रिया अब तक पूरी नहीं हुई है। लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने वाली है। अधिसूचना जारी होते ही आचार संहिता लागू हो जाएगी और ऐसे में नए आयोग के गठन की प्रक्रिया भी फंस जाएगी। अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT के इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए तेरह लाख से अधिक अभ्यर्थियों और अशासकीय महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हजार सत्रह पदों पर भर्ती के लिए एक लाख चौदह हजार अभ्यर्थी डेढ़ साल से अधिक समय से परीक्षा तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे हैं। इन दोनों भर्तियों के लिए अगस्त 2022 में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन नए आयोग के गठन के इंतजार में भर्ती प्रक्रिया अटकी हुई है। आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों का कहना है कि आवेदनों के स्क्रीनिंग भी पूरी हो चुकी है। अब आयोग के एक अध्यक्ष एवं बारह सदस्यों की नियुक्ति संबंधी आदेश जारी होना बाकी रह गया है। अभ्यर्थी चाहते हैं कि आचार संहिता लागू होने से पहले यह प्रक्रिया पूरी कर ली जाए ताकि नए आयोग के सक्रिय होते ही लंबित भर्तियों की परीक्षा कराई जा सके। तो दिक्कत ये है ना कि यहाँ पर पूरा जो है अध्यक्ष हुए, सदस्य हुए, इनकी नियुक्ति तो हो सकती है, बट इसको करे कौन ना, कोई जल्दबाजी नहीं कर रहा ना। सबको पता है कि अगर नया शिक्षा सेवा आयोग अगर गठित हो जाएगा तो फिर बच्चे सीधा सीधा एग्जाम डेट की मांग करेंगे, नई भर्ती की मांग करेंगे, इसलिए इसको लंबित किया जा रहा है। पिछले डेढ़ दो साल से आयोग जो बन रहा है इसी का झुंझुना जो है लोगों को दिया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज कई सारे न्यूज़पेपर में यही अपडेट है तो बार बार वही नहीं पढ़ेंगे। अगली जो अपडेट है वो यूपीपी कांस्टेबल की जो परीक्षा आपकी रद्द हुई थी उस परीक्षा को दोबारा कराने पर मंथन शुरू हो चुका है और अब की बार यह कहा जा रहा है कि ऑनलाइन की परीक्षा करवाई जाए। सिपाही भर्ती की दोबारा परीक्षा ऑनलाइन कराने पर मंथन। सिपाही भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी के बाद अब दोबारा लिखित परीक्षा कराने के लिए तैयारी में जुटा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ऑनलाइन परीक्षा के विकल्प पर भी विचार कर रहा है। सूत्रों के मुताबिक उच्चाधिकारी दोबारा होने वाली लिखित परीक्षा के फुल प्रूफ बनाने के लिए सारी संभावनाओं को टटोल रहे हैं। ऐसे में यदि परीक्षा कराने की जिम्मेदारी किसी अन्य सरकारी संस्थान को दे दी जाए तो हैरानी की बात नहीं होगी। दरअसल सिपाही सीधी भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी के बाद बिना सेंधमारी के दोबारा परीक्षा कराना बोर्ड के लिए मुसीबत का सबब बन चुका है। अधिकारी इस बात को लेकर हलकान है कि दोबारा परीक्षा आयोजित करने के दौरान paper leak gang, solver gang, नकल माफिया से कैसे बचा जाए। वही परीक्षा कराने वाली कार्यदायी एजेंसी का चयन भी दोबारा होना है, जिसके लिए किसी निजी एजेंसी को मौका देने की हिम्मत अधिकारी जुटा नहीं पा रहे हैं। कई अधिकारियों का मत है कि भर्ती बोर्ड को दिल्ली पुलिस आदि की तरह परीक्षा कराने वाली किसी ऐसी सरकारी संस्था की सेवाएं लेनी चाहिए जिनके पास पेपर लीक आदि पर अंकुश लगाने का पुख्ता इंतजाम रहता है।
पहले शारीरिक दक्षता परीक्षा कराने पर भी चल रहा है विचार। कुछ अधिकारी ऑनलाइन परीक्षा कराने के पक्ष में, हालांकि इसके लिए बड़ी संख्या में कंप्यूटर सेंटरों की आवश्यकता होगी। वहीं दो वर्ष पूर्व आयोजित दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा में तमाम गड़बड़ियां सामने आ चुकी हैं, जिसके बाद परीक्षा केंद्र बनाए गए कंप्यूटर केंद्रों के संचालकों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किए थे। ऐसे में इस विकल्प पर भी विचार हो रहा है कि अभ्यर्थी अभ्यर्थियों की पहले शारीरिक दक्षता परीक्षा करा ली जाए, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाए। तो यहाँ पर कई सारी चीजों पर विचार चल रहा है कि ऑनलाइन, हालांकि शारीरिक दक्षता परीक्षा तो पहले नहीं होगा, ये बात बिल्कुल फिक्स है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे शारीरिक दक्षता परीक्षा करवाए जाएंगे और इतना तो ग्राउंड भी नहीं है जो यहाँ पर करवा पाए। पचास लाख लोगों का शारीरिक दक्षता परीक्षा करवाने में बहुत ज़्यादा जो है इनका टाइम भी जाएगा और बहुत ज़्यादा समय भी लगेगा, फिर भर्तियां फंस भी जाएंगी। ऐसे में पहले परीक्षा ही होगी, वो बिल्कुल फिक्स है। लेकिन अब ऑनलाइन परीक्षा होगी कि ऑफलाइन परीक्षा होगी वो तो बाद की बात है। हालांकि विचार दोनों पर किया जा रहा है कि पहले ऑनलाइन परीक्षा करवाई जाए या पहले जो है यहाँ पर आपका फिजिकल टेस्ट करवाया जाए। देखते हैं क्या होता है, जो भी अपडेट होगी वो आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। आगे आते हैं, आ, देखते हैं पीसीएस की यूपीपीएससी की तरफ से जो दो बड़ी भर्ती परीक्षाएं थी, एक आरओ आरओ और पीसीएस की प्री, ये दोनों तो टल चुकी थी, लेकिन अब कैलेंडर के मुताबिक अब इन दोनों की मुख्य परीक्षा भी टलेंगी। लिखा है कि आयोग के कैलेंडर में दोनों परीक्षाएं जुलाई में प्रस्तावित हैं, सत्रह आरक्षित तिथियां भी जो है बाकी हैं। लिखा है पेपर लीक मामले में आरओ आरओ और यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार तेईस निरस्त किए जाने और इसके बाद पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस स्थगित किए जाने से दोनों भर्तियों की मुख्य परीक्षाओं का टलना भी अभी तय है। आयोग ने पीसीएस दो हज़ार चौबीस की परीक्षा जुलाई में संभावित बताई है, जबकि आरओ आरओ की पुनर्परीक्षा को लेकर स्थिति अभी स्पष्ट नहीं की है। आरओ आरओ के चार सौ ग्यारह, तो देखो एक बात तो फिक्स है कि प्री परीक्षाएं भले ही जुलाई में हो जाएं, जून में हो जाएं, लेकिन मेंस तो टल जाएंगी ना, तो भाई प्री, प्री टली तो मेंस तो टलना बिल्कुल स्वाभाविक है, ठीक है। तो ये रही आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आपको पढ़ना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी अगर कोई अपडेट आती है तो मैं आपको चैनल के माध्यम से जरूर बताऊंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।